जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel E-Learning With Durgesh में। मैं दुर्गेश जायसवाल आपके बीच आधुनिक भारत के इतिहास एवं राष्ट्रीय आंदोलन की 30 दिवसीय महागाथा सीरीज लेकर आया हूं, जिसमें हम आपको हिस्ट्री अर्थात आधुनिक भारत के उन सभी तथ्यों को एक एक करके व्याख्या करके चलेंगे जो आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हो। तो बिना देरी किए आज एक टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक आप सभी को पता होगा, भारत के गवर्नर जनरल, उनके शासनकाल, उनके महत्वपूर्ण कार्य, माने गवर्नर, गवर्नर जनरल, वायसराय, वे सभी जो परीक्षा में बार-बार पूछे जाते हैं, बार-बार जो पूछे जाते हैं, वहां से जो परीक्षा प्रश्न आते हैं उनकी भी तैयारी आज हम लोग को अच्छी तरीके से करनी है। तो बिना देरी किए अब हमें क्लास की प्रारंभ करनी चाहिए। आपके सामने पहला प्रश्न डिस्प्ले पर दिखाई दे रहा है। क्लास थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन यकीनन ही आपके लिए महत्वपूर्ण होगा। कॉपी कलम लेकर बैठिएगा क्योंकि मैं बीच-बीच में महत्वपूर्ण तथ्य को लिखवाता चलूंगा जो परीक्षा के दृष्टिकोण सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। और आपको पता है भारतीय किसी भी भर्ती परीक्षा में आप बैठे, यहाँ से एक प्रश्न आपका जरूर आता है, एक से दो प्रश्न। तो बिना देरी के अब आप लोग वीडियो में जुड़े रहिए। चलते हैं, क्लास की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है कि भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो बहुत ही आसान प्रश्न है और इसका उत्तर भी उतना ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर गवर्नर जनरल की बात कहा है, क्या कहा है कि भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो यहाँ पे दो बातें हैं, एक प्रथम गवर्नर जनरल कौन था और एक बंगाल का। तो यहाँ पे भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कहा गया है, न कि बंगाल का। दो बातें याद रखिएगा, मैंने यहाँ पे दोनों बातें स्पष्ट कर देना चाहूँगा। अगर गवर्नर जनरल से प्रश्न आता है, जैसे मैं आपको यहाँ पे लिखवा दूं, शायद आपको भविष्य में यहाँ से कभी प्रश्न गलत ना हो। गवर्नर जनरल, तो ये दो गवर्नर जनरल थे, कौन कौन? दो थे। आज आपको जानकर आश्चर्य होगा कि आपने E-Learning With Durgesh पे जो चीजें पढ़ी वास्तव में काबिले तारीफ थी। एक था बंगाल का, एक था बंगाल का, दूसरा था भारत का। दूसरा क्या था? भारत का। लेकिन अब आपको प्रश्न में पता होना चाहिए कि जो वारेन हेस्टिंग थे, जो वारेन हेस्टिंग थे ये बंगाल का था। जो वारेन हेस्टिंग थे ये कहाँ के थे? ये बंगाल के थे। याद रखिएगा, जो वारेन थे ये बंगाल के गवर्नर थे। यह बात आपको याद रखना होगा। जबकि भारत का पहला governor general Lord William Bentinck थे। कौन थे? लॉर्ड विलियम, विलियम बेंटिक थे। ये महत्वपूर्ण है आपके लिए, याद रखिएगा, लॉर्ड विलियम बेंटिक थे। अब जैसे ये सत्रह सौ।
तिहत्तर से सत्रह सौ पचासी, ये आप तो पता ही होगा। लेकिन लॉर्ड विलियम बेंटिंक जो थे वो अठारह सौ तैंतीस, अठारह सौ तैंतीस। यहाँ से दो प्रश्न आपका बना, लेकिन यहाँ पे प्रश्न में यहाँ पर आ, लॉर्ड विलियम बेंटिंक नहीं दिया गया है, इसलिए हमने विकल्प बी वारेन हेस्टिंग का चयन किया, जबकि वारेन हेस्टिंग भारत के प्रथम न होकर ये बंगाल के पहले गवर्नर जनरल थे। मैंने तथ्य को स्पष्ट करके फिर आपको प्रश्न का उत्तर बताया। तो जितने लोग लाइव देख रहे हैं कमेंट करके बताएं क्या आपको ये समझ में आ गया। जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग फटाफट कमेंट, क्योंकि बी हो नहीं सकता क्योंकि प्रश्न भारत का पूछा है, लेकिन विकल्प के आधार पर हमने आपको बता दिया कि प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग, जबकि वारेन हेस्टिंग जो था वो बंगाल का गवर्नर जनरल था और ये रेगुलेटिंग एक्ट के अनुसार आ, ये बंगाल के गवर्नर जनरल बने। इन्हें भारत का पहला गवर्नर जनरल भी कहा जाता है, इन्हें इन्हें भारत का पहला गवर्नर जनरल कहा जाता है, लेकिन है नहीं। वारेन हेस्टिंग को भारत में न्यायिक सेवा का जन्मदाता कहा जाता है और सुप्रीम कोर्ट की स्थापना जो हुई तो रेगुलेटिंग एक्ट के तहत इन्हीं के समय हुई थी। ठीक है, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। आप स्क्रीनशॉट इसकी कर लीजिएगा, ये महत्वपूर्ण तथ्य मैंने आपको लिखवाया। आगे बढ़ रहे हैं, अगला प्रश्न, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति से संबंधित कौन है? सभी लोग फटाफट कमेंट का जवाब दें और इस प्रश्न का उत्तर आप सभी लोग बताएं कि यहाँ पे जो प्रश्न दिया गया है कि सुरक्षा प्रकोष्ठ, शायद आपको दिख रहा होगा कि सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति किससे संबंधित है, बताइए कौन से विकल्प पे ताला लगाया। फटाफट कमेंट करके बताइएगा कौन से विकल्प पर ताला लगाया जाए, जल्दी से बताएं आप लोग, सभी लोग फटाफट बताएं कौन से विकल्प पर ताला लगाया जाए। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। देखिए यहाँ पर सुरक्षा प्रकोष्ठ जो है वारेन हेस्टिंग कहा जाता है। किसे कहा जाता है? वारेन हेस्टिंग को कहा जाता है। देखिए इसका घेरे की नीति, सुरक्षा प्रकोष्ठ माने घेरे की नीति से हम कहते हैं, घेरे की नीति के नाम से जाना जाता है। और वारेन हेस्टिंग तथा वेलेजली संबंधित है। माने याद रखिएगा अगर वारेन हेस्टिंग होता ठीक है और लॉर्ड वेलेजली भी इससे संबंधित है। और वारेन हेस्टिंग जो था उसने मैसूर और मराठा के साथ युद्ध में अन्य भारतीय रियासतों के साथ बराबरी की पदवी प्राप्त करने की भावना से किया था। इस समय कंपनी अपने चारों ओर मध्य राज्य को बनाने का प्रयत्न किया और इसी को ध्यान में रखकर राज्य की सुरक्षा करना, हम हम कह सकते हैं अपने पड़ोसी राज्यों की सीमाओं की रक्षा करो ताकि अपनी सीमा सुरक्षित रहे। माने अपनी सीमाओं की सुरक्षा कर कर अन्य राज्यों की तरफ बढ़ने की जो नीति थी वो वारेन हेस्टिंग की थी, जिससे हम सुरक्षा प्रकोष्ठ या घेरे की नीति के नाम से हम जानते हैं। तो यह बात आप लोग अच्छी तरह से याद रखिएगा, यह प्रश्न परीक्षा में पूछा जाता है। ठीक है, और आपको पता ही है ऐसे गवर्नर जनरल थे जिन्होंने भारत में कलेक्टरों की सर्वप्रथम नियुक्ति की। वारेन हेस्टिंग ने ही भारत में सबसे पहले कलेक्टरों की नियुक्ति की थी। कलेक्टर जिसे आज हम डीएम कहते हैं, ठीक है, दूसरी बात, एक बात याद रखिएगा कि वारेन हेस्टिंग्स से एक प्रश्न और पूछा जाता है कि इन्हें इंग्लैंड वापस आने पर महाभियोग का मुकदमा दायर किया गया था, तो यही गवर्नर वारेन हेस्टिंग्स जिनके ऊपर महाभियोग लगाया गया था। मैं आगे बढ़ता रहूंगा, लेकिन आपसे निवेदन है कि आप वीडियो को पहले शेयर कर दें, आपका कुछ समय लगेगा, लेकिन यकीनन यह सीरीज ऐसी होगी जो पूरे जीवन आप याद रखेंगे। जी जी धन्यवाद आप सभी को, एक तरफ से प्रणाम, गुड इवनिंग। वीडियो को शेयर जरूर करें। अगला प्रश्न आपके सामने है, रिंग फेस नीति का संबंध किससे है? एक आसान प्रश्न है, रिंग फेस नीति का संबंध किससे? रिंग फेस माने घेरे की नीति, क्या कहते हैं इसे? घेरे की नीति। इसे ही सुरक्षा प्रकोष्ठ कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? सुरक्षा प्रकोष्ठ कहते हैं। अब आप बताइएगा, अब इसके हिसाब से कौन सा विकल्प सही होगा, क्योंकि अब ये मत कहिएगा सर आपने ये नहीं पढ़ाया है। एकदम आसान हलवा हलवा सा प्रश्न है, लेकिन यकीनन आपके लिए महत्व महत्वपूर्ण है। तो ये क्या होगा? वारेन हेस्टिंग राइट आंसर होगा। क्या होगा? वारेन हेस्टिंग, क्योंकि एक ऐसा टॉपिक है आज का जो आपकी परीक्षा में बहुत ही पूछा जाता है। ठीक है, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। अगर आप चाहेंगे तो क्लास लंबी होगी, अगर आप चाहेंगे तो क्लास छोटी होगी। यकीनन अगर आप चाहेंगे तो मैं गवर्नर जनरल आज खत्म करूंगा, अगर आप चाहेंगे तो मैं कल खत्म करूंगा। मेरी तबीयत प्रॉपर वे में एकदम सही नहीं है और इसलिए मैं क्लास लंबा तो नहीं ले पाऊंगा, लेकिन आपके ऊपर है। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके बीच है, निम्नलिखित में से किसने डुअल गवर्नमेंट को समाप्त किया? मतलब बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त किया। एक आसान सा प्रश्न है और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस प्रश्न का जवाब जरूर देंगे। और इसी के साथ जो लोग इस वीडियो में अभी तक नहीं, टेलीग्राम पे नहीं जुड़े तो डेली क्लास के लिए टेलीग्राम पे जुड़े। कल से काफ़ी क्लासेज आपकी चल रही हैं, तो टेलीग्राम पे आप durgesh sir सर्च करके E-Learning With Durgesh पे जुड़े आएंगे, क्योंकि अब आपकी क्लास ग्यारह बजे भी स्टार्ट हो चुकी है जीएस की, तीन बजे भी स्टार्ट हो चुकी है जीएस की, और साढ़े नौ बजे तो लाख चल रही है। उसके बाद एक आध क्लास आपकी और चल रही है, आठ बजे भी आपकी क्लास चल रही है। तो ये सभी क्लासेस जीएस की लगातार चल रही हैं, आप लोग जुड़े रहेंगे टेलीग्राम पे E-Learning With Durgesh sir कर। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, निम्नलिखित में से किसे बंगाल में द्वैध शासन, तो यहाँ पर आपको स्पष्ट होना चाहिए कि द्वैध शासन कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, अभी मैं प्रश्न पूछूं कि कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स का संबंध किससे है, तो जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर है उनका संबंध वारेन हेस्टिंग से है। किससे है? वारेन हेस्टिंग से है। और सत्रह सौ बहत्तर में कोर्ट ऑफ डायरेक्टर ने वारेन हेस्टिंग, हेस्टिंग के कार्यकाल में सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने क्या किया, द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त करने का निर्णय लिया और कलकत्ता परिषद उनके प्रधान को आज्ञा दी कि स्वयं दीवान बने और बंगाल, बिहार, उड़ीसा के प्रबंधन को अपने हाथ में ले।
यह बात आप लोग अच्छी तरह से याद रखिएगा। फिर द्वैध शासन व्यवस्था की शुरुआत किसने की थी? एक बड़ा प्रश्न आया कि जब वारेन हेस्टिंग ने इसको समाप्त किया तो शुरुआत किसने की थी? तो भैया शुरुआत करने का काम लॉर्ड क्लाइव ने किया था। किसने किया था? लॉर्ड क्लाइव ने किया था। लिख लीजिएगा, लॉर्ड क्लाइव ने इसकी शुरुआत की थी। कब की थी? 1765 में। 1765 में द्वैध शासन की शुरुआत बंगाल में किसने शुरुआत की थी? लॉर्ड क्लाइव ने शुरुआत की थी। समाप्त करने का जो श्रेय जाता है वो वारेन हेस्टिंग को जाता है कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के साथ। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं आपने इस प्रश्न का जवाब सही दिया। अब हम बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। यकीनन आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा। ठीक है, अगला है द्वैध शासन का जनक किसे माना जाता है? द्वैध शासन का जनक किसे माना जाता है? मैं आपका जम समय नहीं लूंगा, मैं आपको बता दूं कि द्वैध शासन का जनक सर लियोनी कर्टिस को माना जाता है। सर लियोनी कर्टिस को माना जाता है। किसको? सर लियोनी कर्टिस को माना जाता है। अगला प्रश्न आपके सामने है, किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था? सभी लोग फटाफट बताएं कौन से विकल्प को ताला लगाना है। आप लोग वीडियो को शेयर नहीं कर रहे हैं, लोगों तक पहुंचा नहीं रहे हैं। अगर आप लोग की इच्छा यही रहेगी तो लंबी क्लास नहीं हो पाएगी। मैंने आपको पहले बताया कि जो मैंने भारतीय इतिहास का, आधुनिक भारत का इतिहास जो मैंने इतनी लंबी सीरीज चलाने के लिए आपके सोचा है, अगर आप सपोर्ट नहीं करेंगे। देखिए, किस गवर्नर जनरल महाभियोग, मैंने अभी कुछ देर पहले जब मैं स्टार्ट किया था तो मैंने बताया था कि जो वारेन हेस्टिंग था, इसका जो शासन काल चला था वो 1773 से 85 तक था। ठीक है, और ये अपने निरंकुश कार्यों के कारण इस पर महामुकु महाभियोग की जो है मुकदमा चलाया गया। और इंग्लैंड वापस लौटने पर सत्रह सौ अट्ठासी, सत्रह सौ लिख लीजिएगा, अट्ठासी से पंचानवे ईस्वी तक, 95 तक, किंतु उसे के संसद ने उसकी सेवा को देखते हुए सभी दोषों से मुक्त कर दिया था। और एक बात और भी कहा कि वारेन हेस्टिंग ने यह सब कुछ राज्य के हित के लिए किया, न कि अपने लिए। ठीक है, तो मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। मैं यहाँ पे ज़्यादा बहस नहीं करना चाहूँगा, ये जानते रहिएगा कि वारेन हेस्टिंग पर चला था सत्रह सौ अट्ठासी से पंचानवे, इसे बरी भी कर दिया गया। इसने जो भी किया था वो आ, ब्रिटेन की संसद के लिए किया था, इंग्लैंड की संसद के लिए किया था। मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्न की तरफ। भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना किसने की थी? एक आसान सा प्रश्न, मैं चाहूंगा इस प्रश्न का जवाब आप जरूर देंगे। न्यायिक, तो बहुत ही आसान प्रश्न है, मैंने कुछ देर पहले इसके बारे में बता दिया था। ठीक है, तो सभी लोग फटाफट वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लोगों तक पहुंचा दीजिएगा। देखिए, जो वारेन हेस्टिंग है, इसने भारत में न्यायिक सेवा का जन्मदाता माना जाता है। किसको? वारेन हेस्टिंग को न्यायिक सेवा का जन्मदाता माना जाता है, ये तो क्लियर है। लेकिन यहां पर पूछा है न्यायिक संगठन की स्थापना किसने की थी? तो भैया न्यायिक संगठन की स्थापना लॉर्ड कॉर्नवालिस ने की थी। किसने किया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था। इन्होंने दीवानी और फौजदारी न्यायालय को एकदम क्रम संगठित कर दिया था और एक नई व्यवस्था रखी थी। इस व्यवस्था में वारेन हेस्टिंग ने आरंभ किया, मगर कॉर्नवालिस इसे मजबूत बनाए। माने इसकी शुरुआत जो थी वो शुरुआत किसने की थी? वो तो शुरुआत करने का सिर्फ वारेन हेस्टिंग को ही जाता है, लेकिन इसे मूर्त रूप देने का काम वो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था। यह बात आपके लिए अच्छी तरीके से पता हो। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, आपकी संख्या काफी कम है, इसलिए मैं केवल पांच प्रश्न और कराऊंगा, बाकी कल हम लोग फिर करेंगे रात साढ़े नौ बजे। ठीक है, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने भारत के प्रशंसी विदाद माने सिविल सेवा commanded civil service of India का सृजन किया, जो कालांतर में भारतीय सिविल सेवा के नाम से जानी जाती है? प्रशंसी विदान माने commanded service civil service of India का सृजन किया था। एक घुमावदार प्रश्न है आपके लिए, लेकिन इसका उत्तर भी उतना ही आसान है। तो बताइए फटाफट सभी लोग जो लोग इस वीडियो को आ, आ, देख रहे हैं वे इस प्रश्न का जवाब जरूर देंगे। देखिए यहाँ पर भारत में सिविल सेवा का जो जनक है वो किसे माना जाता है? बताएं कौन से विकल्प को ताला लगाया जाए। लाइव जो है फटाफट कमेंट करें, सभी लोग फटाफट बताएं। देखिए यहाँ पे एक आसान प्रश्न है और स्क्रीनशॉट रखिएगा। लॉर्ड कॉर्नवालिस, देखिए लॉर्ड कॉर्नवालिस ये सत्रह सौ छियासी, क्योंकि वारेन हेस्टिंग के बाद यही आया था, याद रखिएगा। ये सत्रह सौ छियासी में आया और कब तक था? तिरानवे तक था। लॉर्ड कॉर्नवालिस छियासी से तिरानवे तक था। अब वेलेजली को ही बता दें, वेलेजली अट्ठानवे से पाँच तक था, ठीक है। विलियम बेटी को भी एक एक करके सब बता देंगे, लेकिन अभी आपको विलियम बेटी अट्ठाईस में आया, पैंतीस तक था। वारेन हेस्टिंग को आप देख ही रहे हैं। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस जो था, इसने दासों के व्यापार प्रतिबंध लगाया, सिविल सेवा का इसे जनक कहा जाता है। इसने कलेक्टरों को और शक्तिशाली बनाया और इसने कॉर्नवालिस कोड स्थापना की। बंगाल में स्थायी बंदोबस्त के द्वारा जमींदारों की भूमि का स्वामी मान लिया जमींदार में। और चलिए इसके बारे में आगे हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ तक आप इतना जान लीजिए क्योंकि ज़्यादा बहुत जानना हमारे लिए उपयुक्त नहीं है। तो बंगाल का गवर्नर जनरल बनने के बाद कॉर्नवालिस ने प्रशासन को पुनर्गठित किया तथा राजस्व बोर्ड को भंग कर, देखिए राजस्व बोर्ड जो था याद रखिएगा सत्रह सौ इकहत्तर में वारेन हेस्टिंग ने स्थापना की थी। राजस्व बोर्ड को सत्रह सौ इकहत्तर में वारेन हेस्टिंग ने इसकी स्थापना की थी, लेकिन लॉर्ड कॉर्नवालिस जो था उसने क्या किया था, उसे भंग किया और नए नियम बनाए। ठीक है, तो मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। देखिए मेरा फेवरेट टॉपिक है, अगर आप लोग चाहेंगे कि मैं और ज़्यादा आप लोगों तक चीज़ें पहुंचाऊं तो आप लोग को भी मदद इतनी करनी पड़ेगी, लोगों तक पहुंचाइए। ठीक है, लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहाँ है? एक छोटा सा प्रश्न है कि लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहाँ पर है? देखिए इसकी जो मृत्यु हुई थी वो 5 अक्टूबर को हुई थी, ये शायद आपके लिए महत्वपूर्ण हो, 1805 में। 1805 में उसकी मृत्यु हो गई थी और इसका कब्र कहाँ पर है? ठीक है, देखिए यह गाजीपुर में कहाँ पर है? गाजीपुर एकदम सही जवाब। ठीक, तो ये जो गाजीपुर है, गाजीपुर में लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र है। एकमात्र भारतीय गवर्नर जनरल जिसकी समाधि भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में है, याद रखिएगा, एकमात्र गवर्नर जनरल है जिनकी समाधि भारत के उत्तर भारत के उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले में, जिसे शहीदों की धरती के नाम से जाना जाता है। ठीक, भीतरी में एक स्तंभ है, अगर कोई गाजीपुर का हो तो उसका नाम जरूर बताएगा। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। चाहे तो स्क्रीनशॉट आप इसकी लेकर अपने स्टेटस पर लगा सकते हैं, फेसबुक पे भी पोस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर एक प्रश्न आपके सामने कि लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि स्वीकार करने वाला पहला मराठा कौन था? लॉर्ड वेलेजली, अगर वेलेजली की बात करें यहाँ पे तो लॉर्ड वेलेजली अंठानवे से 1805 तक थे। कब से? सत्रह सौ अंठानवे से 1805 तक थे। ठीक है, सन रॉस के बाद आए थे। सन रॉस चार्टर अधिनियम लाया था, फिर निजाम मराठों को खेड़ा की लड़ाई सन जॉर्ज सोस के लिए था, वो तिरानवे से अट्ठानवे तक था। उसके बाद लॉर्ड वेलेजली आता है। इसने सहायक संधि की नीति प्रारंभ की थी। सबसे पहले हैदराबाद की संधि निजाम से की, उसके बाद मैसूर से, तंजौर से, अवध, पेशवा, बरान भोसले से। तो ये काफ़ी प्रसिद्ध रहे हैं सहायक संधि की नीति को लेकर। ठीक है, और भारत में सहायक संधि स्वीकार करने वाला पहला शासक कौन बना? कोई कमेंट करके जवाब दे, कौन से विकल्प को ताला लगाया जाए। सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार कौन था? देखिए यहाँ पे दो बात है। पहला पूछा जाता कि पहला शासक, अगर पहला शासक पूछा जाता, पहला शासक, दोनों चीजें लिख लीजिएगा। अगर यहाँ पे प्रश्न पूछता कि पहला शासक कौन था, तो अगर पहला शासक सहायक संधि स्वीकार करने वाला जो पहला शासक था वो अवध का नवाब था। कौन था? अवध का नवाब, अवध का नवाब था। ठीक, लेकिन वेलेजली की सहायक संधि स्वीकार करने वाला पहला शासक था, लेकिन सहायक संधि करने वाला पहला शासक अवध का नवाब, लेकिन वेलेजली, वेलेजली की सहायक संधि स्वीकार करने वाला पहला हैदराबाद राज्य बना। राज्य कौन सा बना? हैदराबाद। अगर राज्य पूछता कि पहला राज्य कौन सा बना, तो हैदराबाद। ये चीजें आपको छोटी-छोटी किताबों में नहीं मिलेंगी, इसलिए आप इसे समझ के अपने पास सुरक्षित रखिएगा। सहायक संधि को शुरू करने वाला पहला यूरोपीय डुप्ले था, याद रखिएगा। डुप्ले सहायक संधि को शुरू करने वाला पहला यूरोपीय था, याद रखिएगा। यह पहला यूरोपीय डुप्ले था। फोर्ट विलियम की कॉलेज की स्थापना, अभी आगे देखेंगे वेलेजली के जो आईपीएस होते थे उनके लिए किया गया। तो यहाँ से इतनी पॉइंट आपको हो गया। अब हमारा प्रश्न ये था कि लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा क्या था? तो जब यहाँ मराठा की बात की जाएगी तो पेशवा बाजीराव द्वितीय, पेशवा बाजीराव द्वितीय, ठीक है। बाजीराव द्वितीय सिंधिया का साथ दे रहा था। उसने 1801 में जसवंत के भाई की हत्या कर दिया था। फिर जसवंत होलकर की सेना ने पूना पर आक्रमण कर पेशवा और सिंधिया की संयुक्त सेना को परास्त कर दिया, ठीक है। फिर बाजीराव द्वितीय ने भागकर वसीन में शरण ली और फिर बसीन की संधि की। क्या की? बसीन की संधि की जो पूछा जाता है, कौन संधि? वसीन की संधि की, ठीक है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर यहाँ पे क्लियर हो गया। मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्न की तरफ। केवल अब तीन प्रश्न और बने, तीन प्रश्न के बाद आज की क्लास यहाँ पे खत्म हो जाएगी। फिर उसके बाद कल हम लोग और आगे पढ़ेंगे भारत के गवर्नर जनरल, भारत के गवर्नर, गवर्नर जनरल, वायसराय। अगर आप चाहेंगे संख्या बढ़ाएंगे तो मैं लंबी क्लास यही करूंगा, नहीं तो फिर ये तीन प्रश्न और उसके बाद आज की क्लास खत्म हो जाएगी। अगला प्रश्न आपके सामने है, सहायक संधि स्वीकार करने वाला पहला शासक। अब तो मैंने आपको बता दिया कि सहायक संधि स्वीकार करने वाला शासक कौन सा है, तो अब यहाँ पे कोई गलती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मैंने ऊपर नोट डाउन करवा दिया था कि स्वीकार करने वाला पहला शासक क्या है। पहला राज्य हैदराबाद था, शासक कौन था बताएं फटाफट कमेंट करके। देखिए वो था अवध का नवाब, मैंने स्टार्टिंग बता दिया, अवध का नवाब कौन था? अवध का नवाब। मैंने अभी स्टार्टिंग में इस कॉन्सेप्ट को क्लियर कर दिया, अवध का नवाब। और राज्य पूछता तो हैदराबाद, अगर यहाँ पे पूछता कि पहला शासक की जगह यहाँ पर राज्य कह देता तो भैया हैदराबाद उत्तर होता। और सहायक संधि शुरू करने वाला पहला जो है व्यक्ति कौन था? यूरोपीय डुप्ले था। क्लियर? मैं आगे बढ़ रहा हूं। देखिए क्लासेस की टाइम आप लोग को पता है रात साढ़े नौ बजे चल रही है, अगर इससे बेहतर कोई पढ़ा रहा हो तो फिर मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। निम्न में सहायक संधि स्वीकार किसने नहीं की थी? सभी लोग फटाफट कमेंट करें, कमेंट करके जवाब दें, कौन इसमें से सहायक संधि स्वीकार नहीं किया था। और देखिए जो भी तक टेलीग्राम पे नहीं जुड़े, जो साथी नहीं आ रहे हैं, वो टेलीग्राम पे Durgesh sir search करके E-Learning With Durgesh से जुड़ जाएंगे। ऑनलाइन क्लास के लिए six three zero six three double four three six seven पर व्हाट्सएप पे जुड़ जाएंगे। यहाँ पर आपको क्लास की सभी नोटिफिकेशन मिलेगी। कल से जीएस की कई क्लासेज आपकी चल रही हैं, वो सभी टेलीग्राम पर उसकी लिंक मिल जाएगी। Facebook page, Instagram, Twitter, E-Learning With Durgesh. सहायक संधि स्वीकार किसने नहीं किया था? एक बड़ा प्रश्न है कि सहायक संधि किसने स्वीकार नहीं किया था, बताइए सभी लोग फटाफट कमेंट करके जो इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं। एकदम आसान सा हलवा सा प्रश्न है। देखिए, वेलेजली ने सहायक संधि का आविष्कार नहीं किया, डुप्ले ने किया था, मैंने आपको पहले बता दिया था। और यहां पर इसका उत्तर जो होगा वो क्या होगा, बताएं सभी लोग फटाफट कमेंट करके। देखिए, यहां पर सहायक संधि किसने स्वीकार नहीं किया था, तो बताइए क्या होगा। एक हलवा वाला प्रश्न है भैया, इंदौर के होलकर राज्य ने। जी हाँ, इंदौर के होलकर राज्य ने। अब देखिए, मैं यहाँ पे तथ्य को स्पष्ट कर दूं, इंदौर का जो होलकर राज्य है, लॉर्ड वेलेजली ने सत्रह सौ अट्ठानवे से अठारह सौ पाँच तक किया। उसने अपने राजनीति के माध्यम से सभी को राज्यों को मिलाना चाहा। इंदौर के होलकर ने सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी। जिन राज्यों ने स्वीकार की थी वो थे आपके हैदराबाद, मैसूर, तंजौर, जोधपुर, जयपुर, मछेरी, बूंदी, भरतपुर, अवध, पेशवा, बरार, भोंसले, अवध, ये सारे जो थे वो क्या क्या था, इन्होंने इसकी सहायक संधि स्वीकार किया था, लेकिन इंदौर के होलकर राज ने नहीं किया था। ठीक, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। बस, भारतीय राज्यों पर अंग्रेजी प्रभुत्व स्थापित करने के लिए किसने प्रशासन में सहायक संधि प्रणाली का सूत्रपात किया? भारतीय राज्य पर अंग्रेजी प्रभुत्व स्थापित करने के लिए किसने प्रशासन में सहायक संधि प्रणाली का सूत्रपात किया? देखिए, अब यहाँ पे एक नया नाम जुड़ता जाएगा क्योंकि एक एक करके टॉपिक हम आगे बढ़ते जाएंगे। तो यहाँ पर भी इसका उत्तर होगा लॉर्ड वेलेजली। सहायक संधि का जो सूत्रपात लॉर्ड वेलेजली ने किया, लेकिन मैंने आपको पहले बता दिया कि शुरुआत डुप्ले ने किया था। ये रट्टा मार लीजिएगा, लिख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा, ठीक है। तो आज क्लास खत्म कर दें कि आगे पढ़ा दें एक आध दो प्रश्न और आपको, क्योंकि काफी कुछ पढ़ाना था लेकिन आप लोग की संख्या इतनी कम है कि मनोबल टूट जाता है इंसान का कि कैसे मैं पढ़ाऊं, बताइए।
चलिए, क्योंकि आज की सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट थी आपके लिए। एक थी सुगौली की संधि जो परीक्षा में पूछा जाता है, सुगौली की संधि। देखिए सुगौली की संधि के बारे में बात करें, देखिए मैं थोड़ा सा मैं स्वयं व्याख्या करता हुआ चलूंगा ताकि आपको ज़्यादा समस्या ना हो। आंग्ल नेपाल युद्ध, आंग्ल नेपाल युद्ध जो हुआ था वो लॉर्ड हेस्टिंग्स के समय में हुआ था। सुगौली की जो संधि के बाद उसे समाप्त किया गया। कब? 1815 में। कब? 1815 में। सुगौली की संधि 2 दिसंबर 1815 को, जिसका अनुमोदन 4 मार्च 1816 को किया गया। ये आप लोग याद रखिएगा। ठीक, आप लोगों ने आज बहुत पढ़ लिया, क्योंकि आप लोगों ने आ, ऐसा नहीं है कि आ, कुछ नहीं पढ़ा, काफी महत्वपूर्ण तथ्य पढ़ लिया। ठीक, हम किसी दिन एब्सेंट नहीं हुए, जबकि मेरी तबीयत काफ़ी दिक्कत है, मैं, मैं ही समझ सकता हूँ मुझे क्या समस्या हो रही है। फिर भी मैंने आपको यहाँ तक पढ़ाया, मैंने छुट्टियाँ नहीं ली। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए तीन सुमेलित है और एक सही सुमेलित नहीं है, वही आपको बताना है। ठीक है, तो आइए देखते हैं इसमें से कौन सी सही सुमेलित नहीं है। हेक्टर मुनरो बक्सर के युद्ध कल हम लोगों ने पढ़ा था, सही है। लॉर्ड हेस्टिंग आंग्ल नेपाल युद्ध, ये भी हम लोग, लॉर्ड वेलेजली चौथ आंग्ल मैसूर युद्ध, ये भी हम लोगों ने पढ़ा था। लॉर्ड कॉर्नवालिस, यही आपका गलत है, और जो गलत है वही आपका सही है। ये लॉर्ड हेस्टिंग के समय हुआ था, ना कि लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय हुआ था, ये लॉर्ड हेस्टिंग के समय ही हुआ था, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध। ठीक है, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए ठीक है, दो प्रश्न और पढ़ लेते हैं तब, क्योंकि आप लोगों ने इतना कह दिया है तो, क्योंकि आज की सीरीज काफी बेहतरीन थी जो मैंने अभी पढ़ाया आपको, एक बार उसे दोहरा लीजिएगा। तथाकथित कुशासन के आधार पर किस गवर्नर जनरल ने मैसूर राज के प्रशासन को ले लिया था? एक छोटा प्रश्न है लेकिन अच्छा प्रश्न है, क्योंकि आपने पढ़ा होगा। देखिए यहाँ पे अगर हमने वेलेजली के बारे में बता दिया, सत्रह सौ अट्ठानवे से अठारह सौ पाँच है। लॉर्ड हेस्टिंग के बारे में हम लोगों ने भी चर्चा कर लिया था। अब लॉर्ड विलियम बेंटिक के बारे में मैंने बताया अठारह सौ अट्ठाईस से पैंतीस तक थे, इन्हें भारत का गवर्नर जनरल कहा जाता है। इस प्रकार लॉर्ड विलियम बेंटिक भारत के पहले गवर्नर जनरल बने थे। ठीक है, और कलकत्ता मेडिकल कॉलेज का स्थापना अठारह सौ पैंतीस में इन्होंने ही किया था। तो यहाँ पर इस प्रश्न का जो सही विकल्प होगा वो लॉर्ड विलियम बेंटिक ही होगा। क्या होगा? लॉर्ड विलियम बेंटिक होगा। इनके बारे में मैंने बताया अठारह सौ अट्ठाईस से, अभी मैंने बताया था इनके बारे में, अठारह सौ पैंतीस तक रहे। इन्होंने सती प्रथा रोका, most important. Lord William Bentinck के अगर बारे में जानेंगे तो सती प्रथा, जो भी आगे प्रश्न का बनेगा, सती प्रथा पर रोक कब रोका, किसी को पता है? अठारह सौ उनतीस। एक प्रश्न आपका तैयार। ठगी प्रथा को उन्होंने रोका, ठगी ये भी पूछा जाएगा आगे अभी। ठगी प्रथा इन्होंने रोका था एक साल के बाद, ठगी प्रथा 1830 में उन्होंने रोका। ये रट्टा मान लीजिएगा। इसी समय शिशुवध, शिशुवध जो शिशुवध होता था, ये इसका एग्जैक्ट डेट आपको कहीं जल्दी में हमें नहीं मिला एग्जैक्ट सही, वैसे अठारह सौ तीस भी माना जाता है। ठीक है, तो ये था इनका महत्वपूर्ण कार्य। और ये भारत के गवर्नर जनरल कहे जाने लगे, ये भारत के गवर्नर जनरल थे, मैंने आपको पहले प्रश्न में ही बता दिया था। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं कि यहाँ से आपके जो कॉन्सेप्ट हैं वो काफ़ी क्लियर हो चुके होंगे, और अब भी क्लियर नहीं हुए हैं तो फिर ये कहना तो मुश्किल है कि अभी और क्या-क्या चीज़ें हमें और आपको पढ़नी है। तो चलिए, यहाँ पर निम्नलिखित में बंगाल के गवर्नर जनरलों में से कौन एक तिथि आंग्ल मैसूर युद्ध से संबंध है? ठीक है, ये आज का आखिरी क्वेश्चन, आज के साथ ये भी क्लास खत्म हो जाएगी। अब सभी लोग जो लोग अभी तक टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं, सभी क्लास के लिए टेलीग्राम पे आप दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning With Durgesh से जुड़े जाइएगा। ठीक है, ऑनलाइन क्लास के लिए six three zero six three double four three six है बस। तो जीएस की जो महाभारत सीरीज चल रही है प्रतिदिन रात साढ़े नौ बजे चलेगी, रात साढ़े नौ बजे एक बेहतर सीरीज चल रही है और आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। एक तिथि आंग्ल मैसूर युद्ध से संबंध किसका है? अभी ऊपर हम लोगों ने पढ़ा था, अगर आपने पूरी क्लास को अच्छे से पढ़ा होगा, अच्छे से इसका अध्ययन किया होगा, यकीनन आपका ये प्रश्न सही हो जाएगा। एक ऐसी सीरीज है जिसे आप जितनी बार देखेंगे आपको हर बार लगेगा कुछ तो छूट गया, कुछ तो छूट गया, इसलिए आप इसे कई बार देखने का प्रयास करिएगा। और ये इसका जो उत्तर होगा वो होगा लॉर्ड कॉर्नवालिस। क्या होगा? लॉर्ड कॉर्नवालिस होगा। क्या है? लॉर्ड कॉर्नवालिस। ठीक है जी, मैंने ऊपर बताया था। आगे बढ़े। अरे श्रीरंगपट्टनम में टीपू से हुआ था, टीपू सुल्तान से। इसके पहले हम लोगों ने कल के सेक्शन में जो कल का हम लोगों ने सीरीज पढ़ा था उसमें हम लोगों ने पढ़ लिया था। तो चलिए, काफ़ी मैंने चीज़ें महत्वपूर्ण जो चीज़ें थी उसको मैंने पढ़ लिया और उम्मीद करते हैं यहाँ से आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुके होंगे। एक छोटा सा प्रश्न आगे आपको दिख रहा होगा, यह प्रश्न का जवाब आप कल दीजिएगा, कल से ही शुरुआत करेंगे। ठगों के दमन में निम्नलिखित में से कौन संबंध था? एक बड़ा छोटा सा प्रश्न है कि ठगों के दमन से, और आप लोगों ने देखा होगा सर ये ठगों के दमन से निम्नलिखित में से कौन संबंधित है। ऐसे बहुत सारे प्रश्न थोड़े से मैंने कड़े प्रश्न शुरू किए थे, आ, लेकिन आपकी संख्या बहुत ही कम है, आप लोग संख्या बढ़ाइए। अगर आप लोग शेयर नहीं कर पा रहे हैं तो लोगों तो बताइए क्लास कैसी चल रही है, ठीक है, ताकि परिणाम निकले इतनी मेहनत करने के बाद। देखिए जीएस की एक बेहतर सीरीज आपके लिए चल रही है, ठगों के दमन में चार ऑप्शन दिया गया, इसमें से आपको बताना है। देखिए ठग में हिंदू भी सम्मिलित थे, मुस्लिम मुस्लिम लोग भी थे, लेकिन यहाँ पर काली, दुर्गा, भवानी की पूजा करते थे। प्राय अपना शिकार का सिर काट देवी के चरणों बलि चढ़ाते थे। उन्हें विश्वास था कि उनका धंधा जो है वो विधि का विधान है, उनके शरीर मृत्यु उनके भाग्य पर लिखी होती। सती प्रथा के प्रश्न पर कुछ मतभेद था, किंतु ठगी के विषय में समस्त जनता को सरकार का समर्थन किया। तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने कैप्टन स्लीमन को, कैप्टन स्लीमन को, ये कैप्टन थे स्लीमन, कैप्टन स्लीमन को ठगों के विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए नियुक्त किया। किसने नियुक्त किया था? लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने। लिख लीजिएगा, किसने नियुक्त किया था? Lord William Bentinck. यह एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके लिए, ठीक है। और अठारह सौ सैंतीस तक ठगों का पूरी तरह से, ठीक है। तो आप लोगों ने देखा कि कैप्टन स्लीमैन कितना महत्वपूर्ण निकल गया। तो इसीलिए मैंने कहा ना कि बहुत सारी चीज़ें आपको पढ़नी है, बहुत सारी चीज़ें जाननी है, और इसी तरह हम लोग पढ़ते रहेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, काफ़ी अच्छा लगा आज की सीरीज। फिर मिलते हैं कल की बाकी सभी क्लास। ये क्लासेस जो महाभारत सीरीज चल रही है जीएस की, वो प्रतिदिन रात साढ़े नौ बजे चल रही है। बाकी जीएस की अन्य सीरीज भी स्टार्ट हो चुकी है जो ग्यारह ए एम पर है, उसके बाद आपके तीन पी एम पर, फिर अगली आठ पी एम पर, फिर साढ़े नौ पी एम पर। ये चार बड़ी क्लासेज आपकी E-Learning With Durgesh पर सामान्य अध्ययन की शुरू हो चुकी हैं। तो इसलिए आप सामान्य अध्ययन में अगर चाहते हैं कि सरकारी नौकरी करना सामान्य अध्ययन के आधार पर, तो आप सभी का E-Learning With Durgesh में मोस्ट वेलकम है। और उसके लिए आप लोग टेलीग्राम जुड़े रहिएगा। देखिए टेलीग्राम पर मैं आ, आपको लिंक मिल पाएगा, उसके लिए आपको सर्च करना है durgesh sir। जो अभी तक नहीं जुड़े उसे डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक रहता है, वहाँ से भी आप जुड़ सकते हैं। durgesh sir सर्च करके E-Learning With Durgesh से, ठीक है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद था सभी का, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत। ठीक है, तो अच्छी क्लास तब होगी जब आप इसकी अच्छे से तैयारी करेंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बाय बाय।